नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के Delhi जाते ही बिहार का सियासी तापमान चढ़ गया है। आपको मालूम है कि बुधवार को राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव भी Delhi के लिए रवाना हुए थे और उसके एक दिन बाद ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी अचानक Delhi के लिए रवाना हो जाते हैं। आपको बता दें कि अब खबरों के बाजार में कई तरह की चर्चाएं हो रही हैं, उसमें से एक चर्चा तो ये भी हो रही है कि Delhi में इंडिया गठबंधन के तमाम बड़े नेताओं का महाजुटान होने वाला है। तो अब इस खबर की सच्चाई क्या है, यही जानने के लिए हम भी सीनियर जर्नलिस्ट अरुण पांडे जी के पास आए हुए हैं। तो सबसे पहले खूब खूब स्वागत है आपका।
हाँ आपको भी धन्यवाद।
जी, जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा कि कभी भी राजनीति में कुछ भी यूं ही नहीं हो जाता है। तो देखिए, इस वक्त मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव भी, दोनों दिग्गज नेता Delhi में हैं। Delhi अचानक जाने के पीछे की क्या वजह हो सकती है?
नहीं, दोनों में कोई अचानक नहीं गए हैं। एक दूसरा अपनी भूमिका में जो आपने बात बताई कि वहाँ महागठबंधन जो I N D A है उसके घटक दल के नेताओं का महाजुटान होने वाला है, ये आप ही से ही खबर भी हमें मिल रही है।
जी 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 India, जी हाँ। जी
मैं भी खबर की दुनिया में रहता हूँ, ऐसी कोई महाजुटान होने का भी कार्यक्रम नहीं है।
हम्म हम्म
ये अब यही तो कोई सीक्रेट मीटिंग क्या होगी, दोनों पटना में रहते हैं और आजू बाजू में रहते हैं।
कोई मीटिंग सीक्रेट? जी।
जब इच्छा हुई कभी नीतीश जी लालू जी के घर चले जाते हैं, लालू जी नीतीश जी के घर चले जाते हैं।
हम्म हम्म
लेकिन अभी अब संजोग है कि अभी दोनों Delhi में हैं, एक कल गए हैं और एक परसों से Delhi में हैं।
जी हम्म हम्म
अब रही बात कि दोनों के जाने का कोई अपने अपने कारण है।
हम्म
आपको मालूम है कि लालू प्रसाद केस मुकदमा के झंझट में पूरा लालू परिवार फंसा है, तो एक तो महामुसीबत वो सामने है, और अब उसके कारण पटना में रहने की बजाय Delhi में रहेंगे तो थोड़ा सा वकील से और से भी जो एक चीज़ों को समझने में आसानी होगी, और अस्वस्थ भी हैं वो, तो इसके कारण भी चेकअप भी कराना हो तो वहाँ सुलभ होगा, अब चेकअप करा लेंगे।
जी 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 हम्म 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 जी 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 हम्म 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 हम्म
तो लालू जी तो के कारण कोई वो तो Delhi रहते ही हैं, पटना आते जाते रहते हैं।
हम्म हम्म जी
और उसी तरह नीतीश जी गए हैं तो नीतीश जी क्यों गए ये सब की चर्चा है।
हम्म
आपने खबर दी कि वहाँ हाँ ठीक है, अब मीडिया वालों को सब कुछ सूत्रों से ही मिलती है।
हम्म नहीं, सूत्रों के हवाले से जो जानकारी मिल रही है। जी जी
नीतीश जी थोड़े कहेंगे कि मैं जा रहा हूँ अमुक काम से, अब वो खबरें ऐसे ही छनती बनती हैं।
हम्म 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 हम्म
अब उसमें जो अभी नीतीश जी गए हैं तो मेरी खबर है कि कोई पॉलिटिकल का न कार्यक्रम है न मीटिंग है, और वहाँ दोनों संजोग से बिहार के दो बड़े नेता हैं, दोनों Delhi गए हैं, तो चर्चा तो होने लगेगी अपने अपने ढंग से।
जी ना कोई मीटिंग है। जी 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 हम्म
मीडिया भी इसको चर्चा मीडिया में हो रही है और आपने भी इसको आज चर्चा का विषय बना दिया है।
हम्म बिल्कुल जी।
देखिए, मुझे लगता है कि नीतीश जी गए हैं अभी तो अपने स्वास्थ्य कारणों से गए हैं स्वास्थ्य हाँ वो स्वास्थ्य कारणों से गए हैं और इधर चेकअप के लिए गए हैं।
स्वास्थ्य कारणों से गए हैं जी। चेकअप के लिए। हम्म हम्म।
जाते भी रहते हैं पहले से भी कोई कल भी हम लोग को मालूम था कि मुख्यमंत्री जी जा रहे हैं आज Delhi और पच्चीस को लौटेंगे वो कल।
जाते भी रहते हैं जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो मेरी अपनी जानकारी है कोई प्री शेड्यूल नहीं है कोई अब वो Delhi में तो अभी अब जान ही रहे हैं आप कि एनडीए की सरकार है वहाँ।
हम्म।
पहले तो जाते थे तो जब एक डबल इंजन वाली सरकार है तो किसी मंत्री से मिले अब तो वो स्थिति तो है नहीं।
जी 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 हम्म हम्म। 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 जी जी जी।
कभी जेटली जब मंत्री थे तो विरोध में रहते थे तो जेटली जी के यहाँ जाके चाय पीते थे या दिन या रात का भोजन भी साथ होता था।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी।
तो अब तो एक अब यही कांग्रेस की बात कहेंगे तो अब पच्चीस को चुनाव है लास्ट, जो पाँच स्टेट में चुनाव होना होता है, एक स्टेट में होगा और तीन दिसंबर को रिज़ल्ट होना है, उसके पहले कांग्रेसी को फुर्सत नहीं है कांग्रेसियों को।
हम्म। बिल्कुल जी। हम्म। हम्म। रिजल्ट नतीजे जी। हम्म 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 हम्म।
इसके चलते भी नीतीश जी वो अपनी प्रतिक्रिया जता चुके हैं।
बिल्कुल जी।
कुल मिला जुला कर अभी ये सब कुछ जो है वो तीन दिसंबर के बाद ही इंडिया के घटक दलों की बैठक होगी, फिर आगे की रणनीति तय होगी और फिर अभी इस उपचुनाव में खास करके इंडिया के घटक दलों में जो सपा से, जदयू से इन लोग भी तो किस्मत आजमा रहे थे, नीतीश जी भी मध्य प्रदेश चुनाव में थे, सपा भी वहाँ जंग लड़ रही है और फिर आप तो चार स्टेट में लड़ रही है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल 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 जी। हम्म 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 हम्म। हम्म।
तो अब नए सिरे से फिर सब शिकवा शिकायत और ये सब कुछ भूल करके फिर बैठें कि चलिए Narendra Modi के खिलाफ कैसे हम अप्रैल हाँ अप्रैल मई के चुनाव में क्या कुछ करें, ये बात की बात है।
हम्म। हम्म हम्म। गोलबंद हो जी। हम्म।
लेकिन वो लालू जी और नीतीश जी के Delhi जाने पर अपनी भूमिका में जो बात आपने कही है, मैं इसको कोई न राजनीतिक उद्देश्य है, दोनों निजी कारणों से गए हैं।
हम्म। जी। जी जी जी। मतलब आपको लग रहा है कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, लेकिन एक सवाल हमारे पास ये भी है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने केंद्र सरकार से दो प्रमुख मांगे की। पहला कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दे देना चाहिए और दूसरी मांग कि आप आरक्षण को संविधान की नौवीं सूची में आप डाल दीजिए। और इन दो मांगों के बाद अचानक से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार Delhi चले जाते हैं, तो क्या लगता है आपको, इसको कैसे देखते हैं आप?
ठीक है। देखिए, इसको मैं ये देखता हूँ कि नीतीश जी को जो करना था कर चुके और ये हर राजनेता कुछ करता है उसके पीछे उसका ध्येय और उद्देश्य होता है।
ठीक है। बिल्कुल जी।
तो एक तो काम उन्होंने इतिहास रचने का काम किया, जातीय गणना कराई, जातीय रिपोर्ट आई, बिहार में किस जात की कितनी आबादी है उन्होंने ये बताई।
हम्म हम्म। हम्म। पता बिल्कुल जी। आर्थिक स्थिति क्या है, शैक्षणिक स्थिति जी।
इसके बाद हाँ विभिन्न जातियों की जो सामाजिक आर्थिक स्थिति क्या है और उस रिपोर्ट के आधार पर उन्होंने एक आरक्षण का फार्मूला अपने ढंग से किया।
हम्म। बिल्कुल।
आप पूरे देश में बिहार ने अगुवाई ली कि आज पचहत्तर परसेंट आरक्षण देने वाला स्टेट हो गया है, लागू हो गया।
हम्म हम्म। बिल्कुल जी।
अब इसमें जो एक कानूनी अड़चन लोगों को दिख रहा है कि सुप्रीम कोर्ट का जो कैप है फिफ्टी परसेंट का, उसका तो सीधा सीधी अभी समझने की बात है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल जी। हम्म।
तो इसको लेकर के एक उसका संरक्षण का एक रास्ता है कि यदि इस आरक्षण के बिहार के आरक्षण अधिनियम को यदि नाइन्थ शेड्यूल में, संविधान के नाइन्थ शेड्यूल में शामिल कर दिया जाए तो तमिलनाडु की तरह ही भी प्रोटेक्टेड हो जाएगा और ये कोई कोर्ट में नहीं जाएगा और कोर्ट समीक्षा नहीं करेगा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन इस सब कुछ करने के बाद अब बताइए कि इस चीज़ में श्रेय किसको मिला है? ये श्रेय नीतीश कुमार को मिला है।
हम्म। मुख्यमंत्री जी बिल्कुल।
तो जब श्रेय नीतीश कुमार को मिला है तो Narendra Modi इनकी ताकत बढ़ाएंगे कि घटाएंगे?
हम्म।
आपके इस सवाल का जवाब सवाल से ही मैं कर रहा हूँ कि आज जो कुछ भी नीतीश कुमार करेंगे तो अभी जो अभी एक राजनीतिक कटुता है, अब तो न डबल इंजन वाली सरकार है, तो कुछ भी जो अभी नीतीश कुमार कर रहे हैं, मैं मानता हूं कि हर चुनाव के पहले नीतीश जी इस मुद्दे को उछालते हैं।
हम्म। जी। जी जी जी। जी जी जी। बिल्कुल हाँ। बिल्कुल बिल्कुल जी। हम्म हम्म। उठाते हैं जी।
तो आपसे चर्चा भी मैंने कभी की थी कि मैंने कहा था कि भाई ये अभी फ़िलहाल जो केंद्र सरकार ने मानक तय कर रखा है विशेष राज्य के लिए, तो ये न पूरी होने वाली मांग है।
हम्म। बिल्कुल हमने की है जी बातचीत में। हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन बिहार की जो स्थिति है, परिस्थिति है, हम जहाँ आज खड़े हैं और जो भी जाति गणना की रिपोर्ट आई है उसमें चौंसठ लाख परिवार गरीब परिवार है, जिसकी वार्षिक मासिक आमदनी छः हज़ार रुपये है और फिर पैंसठ हज़ार लगभग परिवार ऐसे हैं जो आवास भी नहीं, जिनको रहने को घर नहीं है।
जी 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 जी। हम्म। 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 जी जी जी। हम्म हम्म। बिल्कुल जी। हम्म।
ये दो फ्रंट पर एक तस्वीर आ गई बिहार में।
हम्म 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 हम्म।
इसके लिए अतिरिक्त संसाधन चाहिए।
हम्म।
वो बिहार के पास तो अभी बिहार सरकार के पास जो कुछ संसाधन है, चाहे वो केंद्र से केंद्रीय करों में हिस्सेदारी मिलती है, वो हक है।
जी जी। हम्म। जी जी। हम्म।
कोई हिस्सेदारी कोई बिहार के लिए फेवर नहीं है, एक फॉर्मूले के तहत मिलता है।
हम्म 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 बिल्कुल जी।
उससे हम वेतन, पेंशन जो राजकर्मियों को देते हैं और फिर सूद की अदायगी हम इतने ही भर पूरा कर सकते हैं, माने वो भी अपनी आमदनी से नहीं।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल जी। हम्म हम्म हम्म।
तो यदि गरीबी मिटानी है, बिहार की तस्वीर बदलनी है, तो हमको तो सही सहायता चाहिए।
बिल्कुल।
तो बिहार आज डिजर्व करता है कि उसको विशेष मदद मिलनी चाहिए, लेकिन सरकार, केंद्र सरकार कोई एक तो फार्मूले से देगी और कुछ विशेष मेहरबानी से मिलती है।
ठीक है। जी। हाँ। बिल्कुल जी।
तो अभी विशेष मेहरबानी पाने की हम लड़कर थोड़ लेते हैं।
पान जी। हम्म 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 बिल्कुल।
आपसे हमें कुछ अपेक्षा है तो आपसे हमारा एटीट्यूड झुक कर लेते हैं और कभी दोस्ती का से होती है, दुश्मनी से थोड़े कुछ प्राप्त होता है।
हम्म। झुक कर लेते हैं। जी। जी। अच्छा, ये भी ये भी एक सवाल है कि जाहिर सी बात है ये दो प्रमुख मांगे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने केंद्र सरकार से कर दिया है और अब वो Delhi में है इस वक्त। क्या लगता है मुख्यमंत्री जी की मुलाकात PM Modi और गृह मंत्री अमित शाह से भी हो सकती है?
नहीं नहीं, दोनों में उनका तो इस पूरा मुलाकात ऐसे थोड़ी होती है जब मुख्यमंत्री वहाँ ना ऐसा ऐसे भी सब कुछ हम लोग ऐसी चर्चा कर रहे हैं।
जी। जी।
मुलाकात क्या, मुलाकात के लिए उन्होंने कोई टाइम मांगा है, हमको तो नहीं जानकारी है।
हम्म हम्म।
और ये अभी एक कैबिनेट से डिसीजन लिया है, यहाँ से चिट्ठी चली जाएगी और फिर उसी तरह से नाइन शेड्यूल में शामिल करने की बात है।
हम्म।
देखिए, इन सब ऐसी चीज़ें ऐसी चीज़ें होती हैं जो कहीं परस्पर विश्वास से और डिसीजन लिए जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और पूरे यदि आरक्षण का ये फार्मूला जो बिहार में लागू हुआ है, यदि अभी Narendra Modi की गवर्नमेंट कुछ करेगी तो अभी तो कई राज्यों में आग लगी है आरक्षण को लेकर के।
जी जी जी। हम्म। बिल्कुल जी। हम्म।
और अब देख लीजिए अरुणाचल से लेकर के और महाराष्ट्र तक, गुजरात सब स्टेट में, कहीं राजस्थान में गुजर को लेकर, वहाँ मराठा को लेकर के, तो ये आरक्षण की सीमा बढ़ाने का जो कोई फैसला, अब तो आपने देखा कल यहाँ deputy chief minister Tejashwi Yadav ने, विजय कुमार चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा और चुनौती दी कि आप सब हमदर्द हैं तो आप संविधान में संशोधन करके हाँ सेवेंटी फाइव परसेंट कीजिए।
हम्म। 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 जी। हम्म बिल्कुल। जी जी। हाँ। हाँ। तो सोचिए मत, बस दे दीजिए। बिल्कुल।
तो ये क्या हो रहा है? ये तो राज
और ये भी कह दिया कि चलिए विशेष राज्य का दर्जा नहीं दीजिएगा तो विशेष पैकेज तो दीजिए।
नहीं तो राजनीतिक लड़ाई ना लड़ने का वो हो गया ये। ये देखिए पूरी पार्टी में फिर इसको प्रारंभ में जैसे मैंने कहा कि ये एक राजनीतिक स्टंट है, बिहार को ज़रूरत है, इसको कोई इनकार नहीं करेगा कि बिहार को यदि बढ़ना है तो नहीं
जी। हम्म हम्म। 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 बीजेपी ने भी, सुशील कुमार मोदी ने भी कहा कि हम लोग इससे वो इनकार नहीं कर रहे हैं।
नहीं कोई कैसे इनकार करेंगे? देखिए, सबको दल को आरक्षण का जहाँ तक सवाल है, सबको वोट बैंक की चिंता है, तो कोई कैसे चाहेगा कि भाई आरक्षण का कौन विरोध करेगा?
जी। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। जी।
और अब पहले तो मंडल कमीशन की सिफारिश लाई हुई थी तो अगले पिछड़े की लड़ाई हो गई थी, अब तो इस पर कोई प्रतिक्रिया भी नहीं।
हम्म। हम्म हम्म।
दस परसेंट आरक्षण के बाद नीतीश कुमार जी ने तो एक आईना भी दिखा दिया कि जो जिसकी पंद्रह परसेंट आबादी है बिहार में अगली जाति की, उसको दस परसेंट रिजर्वेशन मिला हुआ है।
बिल्कुल जी। हम्म। जी जी जी। हम्म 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 हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी।
मतलब उन्होंने उस बिल में आप देखेंगी, बिल में स्पष्ट तौर पर लिखा हुआ है कि जो ये दस परसेंट का आरक्षण जिन लोगों को मिल रहा है वो वर्चुअली चौंसठ परसेंट का लाभ ले रहे हैं।
बिल्कुल जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल जी।
तो कुल मिला जुला कर देखिए, ये एक बिल्कुल राजनीतिक मुद्दा है, राजनीतिक लड़ाई है।
हम्म।
और चलिए, इस लड़ाई में बिहार के लोगों को, जो आरक्षित वर्ग के लोग हैं, उनको भला हो जाए।
हम्म हम्म।
जैसे आज बिहार सरकार की नौकरी में पचहत्तर परसेंट आरक्षण यदि लागू हो गया है तो जब तक इसमें कहीं कोई अड़चन नहीं होगी तो इसको लाभ मिलेगा लोगों को।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल। लाभ मिलेगा लोगों को जी।
अब है कि इस आरक्षण के बाद जो लागू किया गया है, नियुक्ति भी उसी तरह से हो और लोग के पद भरे जाएं तभी तो लाभ होगा।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
है कि कभी कभी जो एक बात होती है इसकी कि जो जो आरक्षित वर्ग हैं, जितने जो आरक्षण मिलता है वास्तविक में उस हद तक लाभ।
हम्म हम्म। जी।
अभी तो एक बात और कही है मुख्यमंत्री ने कि भाई जो बैकलॉग है उसका एक अलग से आप प्रदर्शन कीजिए और फ्रेश बहाली निकालते हैं तो वो अलग से कीजिए और दोनों को घाल मिल करके मत निकाला कीजिए।
हम्म हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो एक तस्वीर होगी कि आरक्षित पद कितने खाली हैं और फिर भरे जाने के लिए फिर आरक्षित पदों को आरक्षित वर्ग से ही भरा जाना चाहिए।
बिल्कुल। हम्म। फिर जी जी। जी।
पहले तो नियम था कि आरक्षित पद पर कैंडिडेट नहीं मिलते हैं तो एक समय अवधि के बाद उसको जनरल से भरा जाता है।
जी। बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
अब सरकार की प्रतिबद्धता एक डिफरेंट है।
ठीक है। जी।
इसलिए जो सवाल आपने किया है कि लालू जी नीतीश जी Delhi में हैं, हैं Delhi में ही सही है, लेकिन न इसका कोई राय अपने अपने कारणों से।
अच्छा जी। बिल्कुल। हम्म। हाँ। लेकिन देखिए Delhi में है, और जो मैंने पहले भी कहा कि जाहिर सी बात है Delhi में है और राजनीति में कभी भी कोई भी चीज़ यूं ही नहीं होती है, तो क्या आपको लगता नहीं है कि Delhi में बड़े-बड़े नेताओं से बैठक हो सकती है, कोई मीटिंग हो सकती है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की नाराजगी को दूर करने का कुछ प्रयास हो सकता है?
अब वो देखिए, अरे भाई देखिए भाई, अब देखिए वो तो नीतीश जी नहीं ना, वो साहब कोई नाराज़गी वगैरह कुछ नहीं हो। तो जब नाराज़गी की बात आई तो दूसरे ही दिन कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे साहब ने फ़ोन से बात की थी कि भाई हम लोग तो ये चुनाव के बाद लगेंगे ही, तीन दिसंबर के बाद अभी व्यस्त हैं।
खड़गे जी जी। हम्म हम्म हम्म।
और एक बात बताइए ना कि पांच स्टेट में वहाँ चुनाव जहाँ हो रहा है वहाँ कांग्रेस का ना स्टेक है, वहाँ कांग्रेस की कहीं सत्ता में है, कहीं सत्ता में आने की कोशिश में।
जी। बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
वहाँ ये जो शिकायत कर रहे हैं जदयू और राजद और सपा कहाँ है वहाँ?
जी। बिल्कुल जी। हम्म।
इसलिए वो बात भी सही है कि जो चुनाव अप्रैल मई में होगा, अभी उसकी चिंता लोग ज़्यादा करेगा कि पांच स्टेट में हो रहा है वहाँ करता।
हम्म हम्म। कि जो होने वाला है जी। बिल्कुल।
तो ये कहने की बात भर होती है। इसलिए दोनों भाई अभी Delhi में हैं, अपने अपने कारणों से हैं और उसमें कोई इसका राजनीतिक माने लगाना और फिर कोई बिहार में उसके चलते क्या सरमी सरगर्मी यहाँ बढ़ गई है।
हम्म। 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 हम्म।
देखिए, सरगर्मी तो जो होनी थी हो गया कि पचहत्तर परसेंट आरक्षण लागू हो गया, सरकार ने
हम्म। बिल्कुल जी।
जी जी हाँ।
नोटिफाई कर दिया। अब उसके आलोक में नियुक्तियाँ हो की मांग होती रही, कोई नई मांग नहीं है, बारह तेरह पंद्रह साल से मांग हो रही है।
विशेष राज्य की दर्जे की भी मांग हो गई। जी जी। अच्छा, तो आपको क्या लगता है, आखिरी सवाल मेरा यही है कि Delhi से क्या कुछ निकल कर आ सकता है, क्योंकि आपने तो इसको सिरे से खारिज कर दिया है कि कोई बैठक नहीं है, कोई मीटिंग नहीं है।
नहीं, अभी मुख्यमंत्री की Delhi यात्रा से कुछ नहीं निकलने वाली है और निकालने गए भी नहीं हैं।
जी। हाँ हाँ।
वो मेरी अपनी तो जानकारी जो है वो यहाँ हेल्थ चेकअप के लिए गए हैं।
हेल्थ चेकअप के लिए। जी, मतलब कोई बैठक नहीं हो रही है।
तो जो हेल्थ चेकअप और उस हाँ उस प्रवास में कोई उनसे मिलने आ जाए, यदि अब कोई वाम दल के नेता आ जाए या घटक दल से जुड़े कोई नेता उनसे मिलने आ जाए तो वो उसको कोई फिर आप राजनीतिक नज़रिए से नहीं आए मुख्यमंत्री।
जी। हम्म हम्म हम्म। मतलब वो प्लान्ड नहीं होगा।
नहीं नहीं नहीं, वो कोई कहाँ महाजुटान की बात आपने जो चर्चा की, जो आपकी खबर है, अब वो इसलिए मैंने कहा कि आपसे ही खबर मिल रही है कि अब वो तीन दिसंबर के पहले अब कोई देखिए कितने दिन बचे हैं, अब तो सप्ताह भर इंतज़ार कर लीजिए ना, कल चुनाव हो जाएगा लास्ट और तीन दिसंबर का रिजल्ट का इंतज़ार है, इसके बाद तो फिर अप्रैल मई में जो लोकसभा,
जी। जी जी। हाँ। जी। हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी जी जी। मतलब उसके बाद जो है वो सरगर्मियां तेज होंगी, लेकिन अभी ऐसा कुछ नहीं होने वाला है।
हाँ हाँ, उसके बाद फिर गतिविधि शुरू होगी।
जी जी, मतलब तमाम कयासों पर आपने विराम लगा दिया।
अब भी सब मीडिया में जो भी चर्चा है, मैं अपनी पूरी भरोसे की जानकारी के आधार पर मेरी भी बात बहुत से लोग से होती रहती है, और वो नीतीश जी से भले नहीं बात हुई है, हाँ हाँ, लेकिन नहीं फिर है, लेकिन फिर वो वो सीधा सीधी दोनों भाई अपने कारणों से हैं।
जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल, जी जी जी। इसीलिए हम लोग आपके पास आए हैं कि आपका तजुर्बा ज़्यादा है, तो आपसे ही सीधा सवाल पूछा जाए। जी, कारणों से गए हैं Delhi. हाँ।
और वही फिर मैंने कहा कि अभी तो वहाँ आपने देखा कि लैंड फॉर जॉब वाला जो केस है उसमें एम्प्लाइज लोगों को दो दर्जन से एम्प्लाइज को सीबीआई ने नोटिस से सबको वहाँ लोग बुलाया है।
हम्म। बिल्कुल जी। हम्म। जी जी जी। तलब किया है जी। हम्म हम्म हम्म।
उस केस में और भी है शायद भोला प्रसाद जी, भोला जी भी गए हैं शायद, या उनकी भी उन्हें भी नोटिस हुई, ऐसी चर्चा सुनने को आज मिली है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो कुल मिला जुला कर उसमें अब खबर है जो सीबीआई या ये कार्रवाई करता है कि उसमें जो लोग कई लोगों को सरकारी गवाह बना देता है, संभव हो जिन लोगों को नौकरी मिली है और उसमें कई लोगों को सीबीआई गवाह बना सकता है।
जी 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 जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल जी जी जी।
तो अब तो सबकी निगाह नज़र पड़ी है कि जो तेजस्वी को परेशानी हो, हो सकती है ईडी केस में, अब सबकी निगाहें वहाँ टिकी है कि अब ईडी के निशाने पर हैं भी, तेजस्वी हैं निशाने पर, अब वो जिस ढंग से कई बढ़ जाए, अब सबको वहाँ केस मुकदमा तो है ही, इसको कौन इन पूरा लालू परिवार आज केस मुकदमा में जिस ढंग से उस मुश्किल में पड़ा है, और ये नया केस है ईडी का, उस केस में तो अब ट्रायल न होना है, जिस केस में चार्जशीट हो गया है उस केस में तो ट्रायल का की है, और ईडी का जो केस है इसमें आगे की कार्रवाई होनी है।
जी जी। हाँ जी। वहाँ टिकी हुई हैं। हम्म। कहीं तेजस्वी, बिल्कुल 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 जी। कहीं मुश्किलें ना बढ़ जाएं। बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी। हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी। जी जी जी।
आपने देखा कि वो ईडी वाले मामले में अभी सुप्रीम कोर्ट में वहाँ तीन जजों की बेंच देख रही थी, उसमें जो हेड कर रहे थे उन्होंने कल रिफ्यूज कर दिया, पच्चीस तारीख को वो रिटायर हो रहे हैं।
हम्म। जी जी जी। हम्म। हम्म। जी।
अब फिर से वो तो ये सबसे कोई केस से मतलब नहीं है, इसलिए कि उस केस में बहुत सारे दलों के नेता फंसे हैं।
हम्म हम्म। चलिए जी। बिल्कुल हम्म हम्म।
आपने देखा उसी तरह से अभी कर्नाटक में वहाँ के डिप्टी चीफ मिनिस्टर शिव कुमार के खिलाफ कैबिनेट ने सिफारिश की थी, सीबीआई इंक्वायरी हो रही थी, वो जेल में थे।
बिल्कुल। हम्म। जी जी जी। हम्म। हम्म।
अब हो रहा है कि वहाँ की सरकार केस परमिशन जो दी थी उसको विड्रॉ करने की बात है।
बिल्कुल। हम्म।
तो कुल मिला जुला करके, लेकिन जो केंद्र की कार्रवाई है और प्रधानमंत्री हर मौके पर जिस ढंग से बात करते हैं कि हम भ्रष्टाचार मेरे लिए ज़ीरो टॉलरेंस है और जो देश को लूटा है उसको छोड़ेंगे नहीं, तो मुझे लगता है कि सीबीआई और ईडी के शिकंजे में हाँ।
बिल्कुल। हाँ। जी। जी जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ बिल्कुल। ना खाएंगे ना खाने देंगे। जी, अक्सर कहते हैं।
अभी इधर तो ये जुमला नहीं आ रहा है, अब तो आ रहा है कि जो देश को लूटा है उसको छोड़ेंगे नहीं।
जी। उसको छोड़ेंगे नहीं। हाँ,
तो अब कुल मिला जुला कर मुझे लगता है कि अभी दिसंबर तक ईडी और सीबीआई की कार्रवाई और तेज होने वाली है, नहीं तेज होने वाली है।
चलती रहेगी, बिल्कुल। हम्म, तेज होने वाली है।
उसमें कई राजनेता फिर होगा उसमें बिहार बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल सब जगह।
शिकंजा, बिल्कुल शिकंजा कस सकता है। जी, सब निशाने पर।
हाँ हाँ <coughs> ये मैं देख रहा हूँ।
चलो। हम्म हम्म हम्म
इसलिए अब वो नीतीश जी तो कल ही लौट आएंगे, तो जो सरगर्मी कुछ क्या वहाँ छोड़ेंगे या लेकर आएंगे।
हम्म उस पर विराम जी, वो देखने वाली बात होगी।
हाँ।
तो सुना आपने क्या कुछ बता रहे थे अरुण पांडे जी। देखिए साफ साफ कह दिया है कि क्या कुछ होने वाला है और जो सरगर्मियां तेज हैं, जो कयास लगाए जा रहे हैं, उन तमाम कयासों पर भी विराम लगा दिया है। तो अब देखना होगा कि आगे क्या कुछ होता है। लेकिन इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।